हाय फ्रेंड, मैं फिर से welcome करती हूँ आप लोगों को मेरे गार्डनिंग चैनल flower house में। मैं हूँ सोमा और आप लोग देख रहे हैं आप लोगों का प्यारा चैनल flower हाउस। तो ऐसे अगर marigold का प्लांट चाहिए आप लोगों को, छोटे से बड़े लेके छोटे से कैसे रिपोर्ट करना है सब मैं आज आप लोगों को बताऊंगी। सॉइल कैसा देना है सब बताऊंगी, तो आप लोग बने रहिए, स्किप मत कीजिएगा। अगर मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं marigold की प्लांट कैसे लगाते हैं, जमीन में कैसे लगाते हैं पॉट में। तो फ्रेंड देखिए, कल मैं दो तीन दिन का marigold है वो मैं खरीद के लाई थी। देखिए ये एक है, ये एक है, ये एक है, सभी एक फुट का है, एक फुट हाइट का है। लेकिन मैंने कोई भी इनका पिंचिंग नहीं किया है। marigold का जो पौधा होता है वो दो तीन तीन चार वैरायटी का होता है। एक होता है मिनीचर का, एक होता है अफ्रीकन का, एक होता है इनका का। बहुत सारे वैरायटी आ गई है मार्केट में। तो मैं नॉर्मली इनका जो है वो मैं लेके आई हूँ। देखिए थोड़ा सा ये कलियाँ भी हो चुकी है, लेकिन इनका का पिंचिंग नहीं करना चाहिए। अगर इनका का पिंचिंग आप करेंगे तो फ्लावर तो बहुत ब्रांच में आएगी, ब्रांच बहुत निकलेगी, बहुत ही छोटा छोटा फ्लावर होगी इनका का। इनका का जो साइज होता है वो फ्लावर का बहुत ही बड़ा साइज होता है। तो आप अगर बड़ा साइज फ्लावर चाहते हैं तो इनका का पिंचिंग मत कीजिए। पिंचिंग मत कीजिए का मतलब एकदम ही मत कीजिए वो नहीं है। पिंचिंग का, इनका का पिंचिंग करना होता है सिर्फ एक बार, सिर्फ एक बार आप इन, इनका का पिंचिंग कर सकते हैं। जब ये कलियां, जब ये कलियां बड़ा हो जाएगी, थोड़ा सा, थोड़ा सा बड़ा हो जाएगी, तब आप एक बार यहाँ से देखिए, यहाँ से, यहाँ से पिंचिंग कर दीजिएगा। मैं दिखाती हूँ, यहाँ से कट कर दीजिएगा, यहाँ से सिर्फ एक बार, सिर्फ इस बार ब्रांच में करना है और कोई भी ब्रांच में नहीं करना है। अगर इस, इस बार आप एक पिंचिंग करेंगे तो इसमें बहुत सारे ब्रांच है वो निकलेगी, वो निकल के आएगी। बहुत सुंदर कंडीशन में है marigold. और जो देसी वैरायटी होती है marigold, वो आप जितना पिंचिंग करेंगे उसका फ्लावर का साइज बहुत ही छोटा होता है, उतना उसमें फ्लावर आएगी। वो है होता है देसी वैरायटी का। और एक वैरायटी का होता है अफ्रीकन वैरायटी का। अफ्रीकन वैरायटी का जो पौधा होता है वो पिंचिंग करने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने आप ही बहुत सारे ब्रांच दे देती है। उसका फ्लावर भी इनका से ज़्यादा, इनका से भी ज़्यादा बड़ा हो जाती है। तो मैं कुछ सीड मंगवाया हूँ, मेरे पास अभी तक नहीं आया है, स्पीड पोस्ट में आ रही है, तो वो देख लेना आप लोग। वो बहुत ही अच्छा है और वाइट वैरायटी का है। जो है वाइट वैरायटी का अफ्रीकन है, अफ्रीकन एफ टू करके मेरा जो सीड है वो मैं परचेस किया है। मेरे पास जब आएगी मैं आप लोगों को दिखा दूंगी। बहुत ही कम प्राइस में उसका सीड मुझे मिला है। कहाँ से मिला है वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगी। तो आज बात करते हैं marigold का।
marigold के प्लांट में कौन सी खाद देना है। marigold की प्लांट में इस समय खाद नहीं देना है क्योंकि ये मैं कल खरीद के लाई हूँ। इसका मिट्टी नहीं हटाया है, देखिए मैंने ज़मीन में लगाया है, मैं पॉट में नहीं लगाया है। अगर आप पॉट में लगाना चाहती है तो इस छोटा, इतना छोटा जब प्लांट होगी तो आप आठ इंच के पॉट में दे सकती हैं और एक एक फुट का हाइट का जो होगी वो आप दस इंच के पॉट में दे सकती है। तो पॉट की साइज मैंने बता दी। तो अब आती है मिट्टी का। मैं तो ज़मीन में लगाया है, ज़मीन में जो मिट्टी है वही मिट्टी में लगाया जाता है, ज़मीन में अलग करके मिट्टी मिट्टी नहीं लगता है। तो अगर आप पॉट में लगाते हैं तो पॉट में आप लगा सकते हैं, वेल ड्रेन मिट्टी होना चाहिए, लेकिन marigold की मिट्टी हमेशा मॉइस्चर रखना ज़रूरी है। मॉइस्चर का मतलब है, देखिए मैं दिखाती हूँ, मॉइस्चर मॉइस्चर का मतलब होता है ऐसा मॉइस्चर, ऐसा मॉइस्चर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि पानी बहुत ज़्यादा हो, जो पानी निकल नहीं रहा है, ऊपर में पानी बह जा रही है, वैसा मॉइस्चर नहीं है, तो वो सर के नहीं, फंगस लग के खराब हो जाएगी। तो marigold गोल्ड के लिए सबसे आइडियल जो मिट्टी है, जो सॉइल मिक्सचर है, वो है forty percent garden soil, thirty percent vermi compost, twenty percent river sand और टेन परसेंट नीम की खली। उसके साथ एक चम्मच साफ फंगिसाइड मिला दीजिएगा। उसे बहुत ही अच्छे से मिक्स करके आप marigold के पॉट में दे सकते हैं। वो बहुत ही आइडियल मिट्टी है। और पहले जब लेके आते हैं तब कोई खाद देने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ वर्मी कंपोस्ट ही काफ़ी है। पंद्रह बीस दिन के बाद आपको खाद देना है, कौन सी खाद देना है वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगी। और किचन कंपोस्ट की जो लिक्विड है वो करके आप दे सकती हैं। प्याज के छिलके, कले के छिलके ये आप भिगा के रख दीजिए छोटा छोटा टुकड़ा करके, और इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स करके आप भिगा के रखें और उसको छान के तीन चार दिन बाद छान के आप पॉट में दे सकते हैं। तो ये है marigold के लिए आइडियल मिट्टी। ये खाने वाले पौधा है, इसमें जितना भी खाना आप देंगे ये बहुत ही खाना पसंद करते हैं, वो उतना ही अच्छे इस प्लांट के लिए बहुत ही अच्छा है। तो आज मैं marigold में खाद कुछ नहीं दूंगी क्योंकि मैंने कल ही लगाया है इसको, कल ही इसमें इसको ज़मीन में लगाया है मैंने। इसको ज़मीन में इसीलिए लगाया है क्योंकि ये सीजन वाला पौधा है, ये सीजन ख़त्म हो जाएगी, ये पौधा ख़त्म हो जाएगी, इसीलिए मैं ज़मीन में लगाया है ताकि फ्लावर ख़त्म जब हो जाएगी तब मैं इसको उठा के फेंक दूंगी या रख दूंगी, पिछले साल इसको कटिंग, इसकी cutting करके लगा, लगा सकूँ मैं। तो आज मैं खाद नहीं दूंगी, खाद क्या देना है ये बता दूंगी, आप लोगों को दिखा दूंगी। आप लोग मेरे साथ रहिए, स्किप मत कीजिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा। बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है विंटर के फ्लावर के लिए, सिर्फ marigold के लिए नहीं, विंटर के सब फ्लावर में ये खाद आप दे सकती हैं। तो स्किप मत कीजिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा। और मेरा रिक्वेस्ट है आप लोगों से, जो नए हैं वो सब्सक्राइब कर दीजिए, जो पुराने हैं उसको मैं welcome करती हूँ, मेरे वीडियो फॉलो करने की रिक्वेस्ट करती हूँ। तो चलिए देखते हैं। देखिए मैंने marigold लगाया था इनका का, वो आज चार से पाँच दिन हो गए हैं, तब छोटा छोटा कलिया था, वो कलिया बड़ा हो गया है। देखिए दो तीन कलियाँ निकल आई है, लेकिन मैं इसमें बोला था कि इसमें पिंचिंग नहीं करना है, सिर्फ एक बार पिंचिंग करना है। एक बार पिंचिंग करने की मतलब है इसकी जो ये जो कलिया है, आप आप फ्लावर लेंगे तो इसमें अच्छी तरह से बहुत सारे फ्लावर नहीं निकलेगी। इसको एक बार ही पिंचिंग कर देना है। कैसे करना है देखिए, यहाँ से देखिए, देखिए ये ये जो कलिया है मैं दिखाती हूँ, ये जो कलिया है, कलिया के यहाँ से ये जो कलिया एक ही रात एक ही ब्रांच में निकला है, वहाँ से कट कर देना है ऐसे। देखिए ऐसे में एक बार ही पिंचिंग कर दिया है। देखिए देखिए यहाँ से कट कर दिया है, यहाँ से। अब इसको और पिंचिंग मैं नहीं करूँगी, इसमें बहुत सारे ब्रांच निकलेगी। देखिए ये ब्रांच निकल रहा है पिंचिंग से पहले ही। ये इनका को ज़्यादा पिंचिंग नहीं करना पड़ता, ये ऑटोमेटिक बहुत सॉरी बहुत ब्रांच निकाल देती है। देखिए बहुत सारे ब्रांच निकल रहा है। इसका भी हालत ऐसे ही है, एक कली आई है, मैं इसको भी ऐसे ही पिंचिंग कर दूंगी। देखिए मैंने पिंचिंग कर दिया, यहाँ से दो, यहाँ से दो ब्रांच निकल जाएगी। ये एक ब्रांच है, तीन ब्रांच, ये एक ब्रांच है, चार ब्रांच, चार ब्रांच और भी निकलेगी। तो यहाँ से अगर ब्रांच निकलेगी तो ब्रांच से बहुत सारे फ्लावर आएगी। तो ऐसे आप पिंचिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड देख ही सकते हैं, मैं, मेरा जो marigold का प्लांट थी मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, वो marigold का प्लांट देखिए, ज़्यादा दिन नहीं हुआ, पंद्रह दिनों में कैसे कलियाँ निकल आई है। देखिए कैसे अपने आप, मैंने एक ही बार पिंचिंग किया था, एक ही बार पिंचिंग से कितना कली आई है। देखिए ये इनका का वैरायटी है, बहुत सारे कलियाँ है। एक कलिया देखते देख सकते हैं कितना बड़ा है, फ्लावर कितना बड़ा होगी। और इसमें भी ऐसे कली आई थी, लेकिन किसी कीड़े ने खा लिया। देखिए ये भी एक कीड़े ने खा लिया है, बट सब सब फेंक दे रही है। मैंने इंसेक्टिसाइड स्प्रे किया है। तो चलिए देखते हैं, इसमें फिर से कली आने लगी है। देखिए कली सब कलियाँ खा लिया है। अभी तक मैंने सिर्फ एक बार सरसों की खली दिया है और कुछ भी नहीं दिया है, पतला करके एक बार सरसों की खली दिया है। अब जो मैं दूंगी वो देखिए, पहले मिट्टी को खुदाई कर लेना है ऐसे। अगर मेरे आपके टॉप में है तो आप मिट्टी की खुदाई साइड साइड से कर लीजिएगा, पॉट में अगर है तो आपकी। मैं साइड साइड से मिट्टी की खुदाई कर रही हूँ। देखिए देखिए पहले मैं कर लेती हूँ।
देखिए मैंने साइड साइड से खोल लिया है। अब जो मुझे देना है इसमें सिर्फ सरसों की खलियाँ पंद्रह दिन में एक दिन दे सकते हैं और पंद्रह दिन में एक दिन आप दे सकते हैं डीएपी। डीएपी को डाई अमोनियम फॉस्फेट बोलते हैं। ये डीएपी आप दस बारह देना दाना एक प्लांट के साइड साइड से देना है। देखिए अच्छे से दिखाती हूँ मैं, ये रूट में नहीं, यहाँ नहीं, जो ब्रांच है वहाँ नहीं, साइड साइड से ऐसे डाल देना है। डाल के मिट्टी से इसको मिला देना है। देखिए ये बहुत ही सावधानी से यूज़ कीजिएगा। मेरा थोड़ा सा पुराना है डीएपी, इसीलिए मैं इतना दे रही हूँ। अगर आपका नए है तो आप और भी थोड़ा सा कम दे सकती हैं, लेकिन ज़्यादा मत दीजिए। ज़्यादा देने से ये ख़राब हो सकते हैं। डीएपी जितना अच्छा है उतना ख़राब है। डीएपी और सिंगल सुपर फॉस्फेट। तो फ्रेंड खाद देने के दस दिन बाद आप देख सकते हैं फ्लावर खिल चुकी है, बहुत ही फ्लावर खिल चुके हैं। हम लोगों के यहाँ दो तीन दिन बारिश हुई थी। बारिश में देखिए खिल के पानी इसमें हम के ये डाल टूट गई है, देख सकते हैं आप। देखिए यहाँ से टूट गई है, ये सेम है, टूटा नहीं है लेकिन ये हिल गया है। ये भी टूटा नहीं है, ये हिल गया है, लेकिन एक टूट गया है, एक मैं तोड़ लूँगी। देखिए फ्लावर में पानी जम के दो तीन दिन लगातार बारिश होती रही है हम लोगों के यहाँ। देखिए मैं तोड़ लेती हूँ। देखिए ये मेरा marigold का इनका का है। देखिए ये भी टूट गया है, देख सकते हैं ये भी टूट गया है, इसको भी तोड़ लेना है। देखिए काफ़ी कलियाँ है, काफ़ी कलियाँ है। देखिए मैं ज़मीन में लगाया है इसीलिए इसका कुछ भी नहीं हुआ है, लेकिन फ्लावर है, फ्लावर सब हिल हिल रहा है सब। देखिए कैसे हो रहा है फ्लावर। तो ऐसे आप लोग marigold कर सकते हैं। जो बड़ा प्लांट लेके, एक फुट हाइट का प्लांट लेके आए ना, आके यह ऐसे आप लोग रिपोर्ट कर देना, ऐसे आपका फ्लावर बहुत ही अच्छे से आ जाएगी। ज़्यादा खाद देने की ज़रूरत नहीं है। तो आज यही तक थी फ्रेंड। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। छोटे प्लांट को कैसे लगाते हैं वो वीडियो इसके बाद मैं लेके आऊँगी। You friend, bye bye.
तो आज रखती हूँ फ्रेंड, Bye bye.